मश्कर दोस्तों मेरे नामे दर्पन और आप देख रहा आई बिन 24 न्यूज और इसे हमें खड़ें करनाल की मंगल कलोनी में जहां पर अभी अभी एक गोली चलने का मामला सामने आया है जिसके अंदर बताया जा रहा है कि एक शक्स को जो है गोली मारी गई है सेर में और वहा कि इस वज़े से मारी कही तो जड़ा चाल करते हैं कि आकि उनके बेटे की हालत कैसी है इस समयं तो जड़ा unikी माता जी इसे बात करते कि नहीं जी क्या बात है क्या सुमम से काम है तो उसी से काम है तो नंबर दो मां का मैं नंबर उमर नहीं देते है नाय आदमी के तो नू पूछ के और वो चले गए आगे गए है तो हमारी परोस के एक लड़का के वहां कौन पर बोले है कि उसको अपनी पतनी के नू छोर दिय फृच वाध कर दूँगी गोली मारदूगी तो गोली मारदूगी और इस लड़क के दिलेवरी है अवरत दिलेवरी भी नहीं थी और इस लड़का के बोला है कि डिलेवरी है किया पता किसका बच्का है मुझे नहीं पता व ढए हुई है चार unless टीन महीना डिलीस रहके आई तो लड़का के बोला है कि मैं गोली मार दूँगी तो लड़का मेरे क्या के बोला है फे एसके लड़का था अन्ती ऐसे से बात है तो हम अब पते भाला लड़का की निकल के अरे देवस्थी से लेकि अ nov Are मैं पीछा करी हुग जो लड़का मुझे मील जाए, मिल जा तो मैं पुलिस के अरेश करवांगी, मैं मारूंगी, पीटूंगी नहीं, हम कनून के हाथ में देऊगी, इतने में में मेरा लड़का ओर कहुं बैठा था, उसके पापा के बोल के मैं बोलवाई हूँ, मेरा लड़ मेरा लड़का घर से निकलते निकलते गली में आया है ऐसे बोलते है इतने में गोली मार दिया है मेरा लड़का के मगच पर गोली मार दिया है सीर में गोली मार दिया है लड़का के और भागने लगा है तो हम पकरने लगे हैं तो हम बाइक पकरने लगे हैं फिर हमारे हमारे पती और मेरा लड़का कुछ दूर जाके तीन चार घर दूर जाके फिर लड़का का पकर के लिए आया है और मैं मोटर साइकिल पकरी हूं और ऐसा क्या हो गया कि अचानक से जो है इस तरीके से गोली कोई थी दूश्मन, वो लड़की मरवाई हैं, वो लड़की के साथ उसका जीजा के सेठ है, हाँ, वो लड़की सोची है कि वो ही लड़का का मार के आजाओ जी तेरे साथ में रह जाँगी, अगर तेरे साथ रहूंग कितने बज़ रहा था में तो ध्यान नहीं है कितने बज़ रहा था कितना देर वोचो की इसाथ सरुब पोण एक हो गई यह फोण एक बज़े क Kensal के ह सबएन कितना सबक्राइब आयों हिए Häँडयों होगाığ का पचीस चबशनका होगा दो बच्चे के बाप है वो जिसने गॉली मारी है उसका उमर ज्यादा है, इसाल मेंव फैवconomy saal का वोगा अहां लड़का मेरी सुरू से शुरू यॉ रहना नहीं चाहती थी अपने की सिक बार रहें विखाएवे आप Siqah energy वससा और का केृत जिए के बद कर रहें hair जिसकी साधी ऊइव और लड़का जाने के चाहती थी अपने पती की लगान ना रहना चाहती थी वह करती थी मैं झीज़ा के घर जाओ की है उभेट बना कर ले आई थी, जिप नाइस कोई गाया था. भूद आय थी हम भी गए थी उनके गर और एंब कुछ अच्छे सरा इंचा उधार्थी करी करें अश्वब हैं इतनु अख्छी साधी कर आगेց अब बे टाक जो है आपके जो सिर में गोली लगी है तो उसामें कैसी थी उनकी के लिवाया वी बहुत बुरा हाल थी मेरा लड़का का यहां गिरन सा इसजस्ड देद ह। मैं तो डर गी थी कि मेरा लड़का के आख न फूट गिया मैं तो डर गी थी मैं तो सारे लगन बोलने लगी कोई फोन कर पुलिस के फोन कर पुलिस के फोन करूं तो पुलिस फोन न उठावे तो फिर मैंने रजी गुपता में लड़का के भेद दी हूँ वहां के सनू नहीं लिए है वो सरकारी भी भेद दिये है तो मैं गई हूँ तो मैं पुलिस उसमें गई हूँ चवकी में तो सारे पुलिस वाले हमारे साथ दिये है जी सब गारी लेके भाग के आये हैं हमें बठा के ले आये हैं और लेगी है सब वही आये हैं सब लेगी है लेडिस भी आये थे जेन्स भी आये थे हमें इनिस मदद करें है आगे करेंगे उनकी सारे गोरा के अरेस करना चाहिए जी उनके घर वाले सब के सब मीले जूले है जब लड़की यहां लीक के गई है जी हमारे पास सबूत है लीक के गई है तो जब बोली 15 दिन में आ जाओंगी तो आना चाहिए उसका घर था घर समझती तो आती तो घरी नहीं समझी तो आएगी क्या तो हमने उसकी सास के पास फोन करी ती जे भई कामनी कहां है भेद दो तब बोली जे आना कामनी के लिए ने आ तो फिर तरह कि मैं बताओंगी ऐसे से करूंगी तो मेरे बेटे ने बोला ममी रहने दो अपने आ जाएगी कोई बात नहीं लड़ाई जगरा नहीं करना है तो हमने भी सांती महल में रहना है सांती से हमें क्या पता कि वह और इसी मा है कि गुंड़ा पाल रखी है सुरू से गुंड़ा पाल रखी है बेटे के तो यहां पर जो है आपने देखा किस सरीके से हम लेकिन खून के चीटें यहां पर हमें दिख रहे हैं और यहां पर अभी अभी जो पुलिस तफ्टीश कर रही थी यहां पर जो है गोली भी यहां पर गिरी हुई पाई गई और यहां पर अभी जो पुलिस गद्वारा भी देखी जा रही थी तफ्टीश की जा रही थी और फिलहाल जो है यहाँ पर पुलिस प्रशासन के लोग भी जो है यहाँ पर सेक्योरिटी के लिए मौजूद है उनके घर के बाहर ताकि किसी तरह की और कोई वार्दत है उसको नजामना दिया जा सके लेकिन फिलहाल इस तरह के जो मामले हैं वो सामने आते रहते हैं और कुछ रंजिश का मामला ही इसके अंदर दिखाया जारा है परिवारिक जगड़े से लेकर यहां मामला दिखाई दे रहा है और इसमें दो शक्स आते हैं और इस तरीके से यहां पर गोली जो है अभी बताई जा रही है उन्होंने चला दी और जो सिर में गोली मारी गई है अब आ अब यहां कुछ लड़के और एक लड़के वाइर करके गोली लगी है चुछ ले गए जो क्यों तुरंथ प्रवाफ से मोका पर आए और वह लड़कों में से तीन लड़के जिनको में से एक लड़के को मने काबू कर लिया और उसकी बाइक पकली पर आया बाग की दो लड बीस इलाके सही है वह मंगल कोरी कही रखने वालाया यहीं कर देले जारा उसके बाइने बास पीजि नहीं हर सब्सकी प्लाइब कर लड़कों की अभी पुछता जारी है एक पकड़ लिया उसे भी पूछा जाए गर दूसरे दो को भी काबू कर लिया गया है और यहां पर जो है हम खड़े हैं मंगल कलोनी में आपको बता दें और यहां पर जो है अभी गोली चलने का मामला सामने आया और इसके अंदर ऐसे जो हरजंदर सिंग जी ने जो है बताया है कि एक लड़के को काबू कर लिया गया है और दो लड़कों को भी जल्दी से काबू करके उनसे पूछताच की जाएगी और आए दिन आपको बता दें इस तरह के लड़ाई जगड़े के मामले सामने आते रहते हैं और यहां पर जो है इस तरीके की जो म जूरले के मामले हैं वह का देखने को मिलते है गाओं मेंगे लेकिन उसक्राओं में भी जो है काफी जड़ा पहुंचा दिया गया है उनको जल्सक्राइग को यहां पर अभी इस इलाके के अंदर लेकिन अभी वो कहां से वो लड़का रहता है इस बारे में कोकी पुलिस जो थी काफी जल्दी में थी और अब आगे जो है क्या तफ्तीश होगी उसके बारे में पुलिस प्रशासन आगे करेगा लेकिन फिल हाल जो है यहां पर मंगल कलोनी में एक गोली चलने का मामला सामने आया है और लड़के को गोली मारी गई है तीन लड़कों के द्वारे जिसमें एक लड़की को काबू कर लिया गया और बाकी दो लड़कों की तफ्तीश अभी जारी है तो फिलाल आपको मंगल कलोनी से तस्वीरे दिखा रहे थे लाइव तो फिर से आप से जुड़ेंगे अबिन 24 पे तब तक के लिए जैहन